हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल nainschool पर हार्दिक स्वागत है। आज के अपने इस वीडियो में हम एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक पर चर्चा करने वाले हैं। अगर ऐसा हो गया तो सभी JCOs और ORs को पेंशन में होगी 7000 से लेके 14000 की प्रतिमाह की बढ़ोतरी। और देखिए, अकेला बढ़ोतरी ही नहीं, अब आगे जो कभी भी पे रिवीजन होगा, orop आएगी, सभी orop में सभी को मिलेगा फ़ायदा। आखिर ऐसी कौन सी मैं बात करने वाला हूँ जो आपको हर पे कमीशन में और जिससे आपकी सैलरी और पेंशन जो है हर महीने पेंशन में 7000 से लेके 14000 की बढ़ोतरी हो जाएगी। देखिए, इस वीडियो में मैं आपको एक टेबल पे समझाऊंगा, जो मैं आपको स्टेप बाय स्टेप सारी चीज़ें बिल्कुल समझाने वाला हूं। तो अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। देखिए, आप सभी को पता है कि voice of ex serviceman society की तरफ से कुछ मांगे जो हैं वो रखी गई थी और वो 15 मांगे बहुत ही इंपॉर्टेंट मांगे थी। देखिए, उनको 13 मार्च 2023 को पीएमओ और रक्षा मंत्री जी को दे दिया गया है, ज्ञापन दे दिया गया है। और देखिए, जो डाक द्वारा रिसिप्ट की गई है उसकी यहाँ पर स्टैंप भी लगी हुई है। तो देखिए, अगर उसमें हम देखें, हम देखिए इस वीडियो में केवल पॉइंट नंबर 1 के बारे में बात करेंगे केवल। तो देखिए, जो पॉइंट 1 है वो कहता है पे का 75% पेंशन के रूप में मिलना चाहिए। सिपाही से लेके ऑनररी कमीशन रैंक तक का जो पे है वो 75% की लंबित मांग इन्होंने, देखिए जो voice of ex serviceman society है, बहुत सारे पहले भी लेटर्स भेजे गए हैं। 2 अगस्त को, 1 जनवरी 2016, 22 अगस्त 2016, 7 दिसंबर अक्टूबर 2018, 10 फरवरी 2023, इनको स्वीकार कर लिया जाए। तो देखिए, इसमें डिफरेंस ये है कि जो 60 साल सेवा करने वाले हैं, देखिए यहाँ पर साफ-साफ जो जिक्र किया गया है ऑफिसर्स के लिए किया गया है कि देखिए वो जो है मैक्सिमम सर्विस करके जाते हैं और जो JCOs एंड OR होते हैं वो मैक्सिमम 35 से 50 ये मैक्सिमम है। साल सेवा करने वालों को पेंशन का निर्धारण का जो फॉर्मूला है वो सेम नहीं होना चाहिए। देखिए, एक आदमी यहाँ पर 60 साल में रिटायर हो रहा है, एक 40 साल में रिटायर हो रहा है या 35 साल में अपनी जो उसकी सर्विस लाइफ है टोटल लाइफ में रिटायर हो रहा है। तो देखिए ये 20 साल जो है, यहाँ पर ये 20 साल रहा, लेकिन ये 20 साल यहाँ क्या करेगा देखिए वो किसी को नहीं पता है। तो देखिए उस चीज़ की सिक्योरिटी के लिए यहाँ पर onerankonepension जो है पॉलिसी लाई गई थी। तो उन्होंने बोला इनका फॉर्मूला भी जो है ना अलग-अलग होना चाहिए, यानी JCOs OR के लिए सेम फॉर्मूला और जो ऑफिसर्स हैं उनके लिए सेम फॉर्मूला काम नहीं करेगा। तो जो फॉर्मूला है वो चेंज होना चाहिए। जैसा आप सभी को पता है, जो फिटमेंट फैक्टर से पहले जो टेबल थी उस टेबल में देखिए जो कुछ चेंज किए गए थे 2.57, थ्री पॉइंट एट, यानी सब में कुछ थोड़ा बहुत डिफरेंस था जो टेबल मैट्रिक्स पे मैट्रिक्स थी। तो देखिए उसकी वजह से ये जो डिफरेंस है ये होता हुआ चला गया और आज हम देख पा रहे हैं कि जो ऑफिसर्स हैं उनको onerankonepension का फ़ायदा मिल जा रहा है, वहीं जो भी JCOs हैं स्पेशली उनको इसका बेनिफिट नहीं मिल रहा है। तो देखिए आज इस पॉइंट पे मैं आपके सामने एक टेबल लेके आया हूँ। देखिए अगर ऐसा हो जाता है तो आपको कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप जो भी orop लेके आएंगे, पेंशन रिवीजन लेके आएंगे, उसमें आप लेंगे एवरेज मिनिमम और मैक्सिमम का। तो अगर आप ऐसा कर लेते हैं तो देखिए सबकी पेंशन बढ़ेगी, चाहे कितनी भी कोई सी भी orop आए। तो ऐसा करने से क्या होगा, देखिए मैं यहाँ पर आपके सामने एक डाटा लेके आया हूँ। देखिए आप सभी को पता है कि बावन सौ जो है अभी MSP है यहाँ पर फिक्स है JCOs and OR के लिए। अगर मैं सिपाही की पेंशन देखूँ एक एक दो हज़ार सोलह को, तो देखिए अगर मैं पे देखता हूँ जो नोशनल पे फिक्सेशन में फिक्स की गई थी पे, तो वो पे थी इक्कीस हज़ार सात सौ सिपाही की, नायक की पच्चीस हज़ार पाँच सौ, हवलदार की उनतीस हज़ार दो सौ, नायब सूबेदार पैंतीस हज़ार चार सौ, सूबेदार चवालीस हज़ार नौ सौ, सूबेदार मेजर सैंतालीस हज़ार छः सौ। देखिए अगर मैं बात करूँ यहाँ पर कि इस पे में ये जो आपका पे है एक एक दो हज़ार सोलह को अगर मैं MSP ऐड कर देता हूँ, देखिए यहाँ पर आप क्लास पे भी ऐड कर सकते हैं दो सौ रुपये, चार सौ रुपये जो भी है, मैं उसको भी छोड़ दे रहा हूँ, मैं जस्ट आपको MSP के साथ ही कैलकुलेशन करके दिखा रहा हूँ। तो देखिए आप मान सकते हैं कि एक सिपाही की जो इक्कीस हज़ार सात सौ पेमेंट है प्लस बावन सौ उसको MSP मिल रहा है, तो देखिए उसको छब्बीस हज़ार नौ सौ रुपये के आसपास लास्ट पे ड्रॉन है। अब जो उसकी पेंशन बनती है आज के हिसाब से, तो उसकी पेंशन बनती है यानी छब्बीस हज़ार नौ सौ डिवाइड बाई टू यानी फिफ्टी परसेंट, तो तेरह हज़ार चार सौ पचास। वहीं अगर नायक की बात करूं तो देखिए पंद्रह हज़ार तीन सौ पचास, हवलदार के लिए सत्रह हज़ार दो सौ, नायब सूबेदार बीस हज़ार तीन सौ, सूबेदार पच्चीस हज़ार पचास और सूबेदार मेजर की छब्बीस हज़ार चार सौ रुपये बनती है। ये बता रहा हूँ मैं एक एक दो हज़ार सोलह की, यानी नोशनल पे के आधार पर। अब आप सोचिए अगर ये पेंशन आपकी पचास परसेंट से बढ़ाकर 75% कर दी जाती है तो क्या होगा। तो देखिए ये जो आपका बन रहा था इन दोनों को जोड़ के आप इसका 50% निकाल रहे थे। अब देखिए इसका 75% अगर आपको पेंशन मिल जाए तो कितना होगा। देखिए जो सिपाही के लिए जो इक्कीस हज़ार सात सौ जो नोशनल पे में फिक्स किया गया था उसमें पाँच हज़ार दो सौ यहाँ MSP था, तो छब्बीस हज़ार नौ सौ का 75% निकालें तो देखिए बीस हज़ार एक सौ पिछहत्तर रुपये आएगा। और देखिए आप दोनों में डिफरेंस देखेंगे तो लगभग साढ़े छः हज़ार से सात हज़ार के बीच का डिफरेंस यहाँ पर एक सिपाही की जो पेंशन है उसमें आ जाएगा। वहीं अगर हम बात करें नायक की तो देखिए पंद्रह हज़ार तीन सौ पचास से बढ़ के उसकी पेंशन हो जाएगी तेईस हज़ार पच्चीस।
हवलदार के लिए 17,200 से बढ़कर 25,800, एक नायब सूबेदार के लिए 20,300 से लेके 30,450, यानी एक नायब सूबेदार की जो पेंशन है वो उसमें 10,000 की वृद्धि हो जाएगी। सूबेदार के लिए 25,050 से बढ़कर 37,575, वहीं सूबेदार मेजर के लिए 26,400 से बढ़कर 39,600, यानी लगभग 14,000 रुपये के आसपास का यहाँ पर डिफरेंस एक सूबेदार मेजर की पेंशन में आ जाएगा विदाउट OROP2। देखिए अब अगर इनका जो यहाँ पेंशन बढ़ी तो देखिए जब हम एवरेज बात करेंगे, एवरेज होगा मिनिमम और मैक्सिमम का डिवाइड बाई 2। तो देखिए मैक्सिमम जो है हमारा ऑलरेडी बढ़ चुका है, जो मिनिमम है वो भी बढ़ेगा, तो जब एवरेज होगा तो देखिए वो एवरेज भी बढ़ के आएगा। और इसका मतलब ये है कि जो इतने भी पे रिविजन्स आएंगे आगे, उन सभी पे रिविजन्स में OROP जो भी होंगे, पेंशन रिविजन्स होंगे, उन सभी में जो एवरेज होगा वो आज से जो अभी यहाँ एवरेज है वो उससे काफ़ी ऊपर होगा, यानी सभी को उसका बेनिफिट मिल जाएगा। तो देखिए यहाँ पर कहने का मतलब यही है कि अगर ये जो हमारा पे जो है लास्ट पे ड्रॉ का 75% पेंशन कर दिया जाए तो देखिए हमें 7,000 से लेके तेरह चौदह हज़ार रुपये पर महीने का पेंशन में बढ़ोतरी देखने को मिलेगी। और देखिए ये एक बहुत जायज़ मांग है। अगर तीसरे पे कमीशन के बारे में बात करें हम तो देखिए इसको घटाया गया था, अगर इसी को ऐसे ही रखा जाए, क्योंकि देखिए ये जो फॉर्मूला है ये फॉर्मूला जो है चेंज हो जाता है जब हम ऑफिसर की तरफ जाते हैं। तो अगर यहाँ पर ऑफिसर का जो है वो 50% रहने दिया जाए और जो जितने भी JCOs and OR हैं, यानी हम जो अपनी बात कर रहे हैं, हमें ऑफिसर रैंक से कोई मतलब नहीं है, लेकिन हमारा जो ये है इसको बढ़ाकर 75% कर दिया जाए तो देखिए अगर केवल 0.1 को ही मान लिया जाता है तो आप देखिए यहाँ पर आपकी 7,000 से 14,000 तक की बढ़ोतरी देखी जा सकती है। और ये बढ़ोतरी कोई छोटी-मोटी बढ़ोतरी नहीं है, देखिए एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल अदा करेगी ये एक जवान की लाइफ में। तो अगर आपको ये कैलकुलेशन पसंद आई तो चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। फिर मिलेंगे आपसे। जय हिंद, जय भारत।